Mega auction से पहले इस साल फिर करेगी आरसीबी कई प्लेयर्स को रिलीज और रिटेन, लेकिन आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आरसीबी की दस ऐतिहासिक गलतियां, दस ऐसे खिलाड़ियों के नाम जो एक जमाने में आरसीबी की टीम में खेला करते थे, आज ये प्लेयर्स बहुत बड़े बन चुके हैं। लेकिन भैया आरसीबी का इतिहास और इनके मैनेजमेंट के फैसले इतने बुरे थे कि इन दस खिलाड़ियों को अलग अलग सालों में पिछले पंद्रह सोलह सालों में आरसीबी ने रिलीज कर दिया। चलिए लिस्ट की शुरुआत करते हैं। पहला बड़ा नाम इस लिस्ट में है के एल राहुल का। जी हां दोस्तों, एक जमाने में साल दो हज़ार सोलह और दो हज़ार सत्रह में के एल राहुल आरसीबी की टीम का ही हिस्सा थे। उस समय दो हज़ार सोलह में इनके मैनेजमेंट ने बहुत अच्छा फैसला लिया था। इन्होंने दोस्तों एक करोड़ रुपए में हैदराबाद से ट्रेड कराकर के एल राहुल को लाए थे। लेकिन दो हज़ार सोलह और दो हज़ार सत्रह मात्र दो साल ही के एल राहुल आरसीबी की टीम में रहे। दो हज़ार सत्रह में के एल राहुल इंजर्ड थे और इसके कारण भैया आरसीबी के मैनेजमेंट को अच्छा नहीं लगा और उन्होंने भैया दो हज़ार सत्रह के बाद के एल राहुल को रिलीज कर दिया। इतना बुरा डिसीजन, क्योंकि आज अगर आप देखते हो के एल राहुल को तो आप बोलोगे कि भाई इसको तो तीस करोड़ कोई भी दे देगा नीलामी में, मात्र एक करोड़ में उस समय के एल राहुल इनके साथ थे। उस समय दोस्तों के एल राहुल बेंगलोर के लोकल बॉय थे, इतने बड़े खिलाड़ी बने नहीं थे और बेंगलोर की टीम का ही हिस्सा रहना चाहते थे, लेकिन आरसीबी के मैनेजमेंट को वो पसंद नहीं आए। मैं फिर बोलता हूं, हर बार बोलता हूं, बहुत सारे लोग आरसीबी के खराब प्रदर्शन का ठीकरा विराट कोहली के सिर पर फोड़ते हैं, लेकिन अगर आप विराट का इतिहास उठाकर देखेंगे, विराट तो हर साल चले हैं दोस्तों आरसीबी की तरफ से। इनका मैनेजमेंट खराब है दोस्तों, और इनका जो मैनेजमेंट है ना, आप इस लिस्ट को देखते जाना, इतने बड़े बड़े खिलाड़ियों को इन्होंने इतिहास में रिलीज किया है ना, आप सोच नहीं सकते। ये प्लेयर्स को परख ही नहीं पाते हैं दोस्तों। इनका मैनेजमेंट मेन कॉज है इनकी हार का, विराट कोहली नहीं है। मैं फिर बोल रहा हूं, इस वीडियो को देखने के बाद डंके की चोट पर आप भी बोलेंगे। दूसरा बड़ा नाम यूजी चहल। पिछले साल के IPL में क्या समस्या थी आरसीबी की? स्पिनर्स बहुत बड़ी समस्या थे, लेकिन इंडिया के सबसे बड़े स्पिनर्स में से एक यूजी चहल दो हज़ार चौदह से दो हज़ार इक्कीस तक आरसीबी के साथ खेलते थे और बहुत अच्छा प्रदर्शन कर कर खेलते थे। छह करोड़ रुपए दो हज़ार इक्कीस में यूजी चहल को लास्ट टाइम दिए थे आरसीबी ने, दो हज़ार बाईस में रिलीज कर दिया। यूजी चहल बताते हैं, उन्होंने एक न्यूज भी बताई, बना न्यूज चैनल को इंटरव्यू में बन, बताया कि किस तरह से आरसीबी के मैनेजमेंट ने उनसे ये तक नहीं बोला, पूछा कि भैया हम आपको रिलीज कर रहे हैं। अचानक से आरसीबी के मैनेजमेंट ने फैसला लिया, यूजी चहल को रिलीज कर दिया। कोई बड़ा रीजन नहीं था, लगातार यूजी चहल का प्रदर्शन आ रहा था और अब हमें पता है हर साल अगर आप पर्पल कैप की दौड़ देखते हैं, आप यूजी चहल को देखते हो IPL में। और इस समय आरसीबी की सबसे बड़ी दिक्कत भी स्पिनर्स है। क्यों रिलीज किए गए मुझे नहीं पता। कुछ सोर्सेस ये बोल रहे हैं कि आरसीबी के मैनेजमेंट ने ये प्रिडिक्ट किया था कि भैया दो हज़ार बाईस के बाद अब यूजी चहल का दौर खत्म हो जाएगा, तो इसे पहले ही रिलीज कर देते हैं। लेकिन यार ये बताता है, यूजी चहल का नाम इस लिस्ट में रहना बताता है कि आपके पास इंडिया का सबसे बड़ा स्पिनर में से एक था और आपने उसको रिलीज कर दिया। मात्र छह करोड़ रुपए में खेल रहे थे यूजी चहल। आज नीलामी में यूजी चहल जाएंगे, पंद्रह करोड़ से कम कोई नहीं लगाएगा। तो कितना बुरा डिसीजन था ये। और अब आप बोलते हो विराट कोहली के कारण आरसीबी हार रही है। भाई आपका मैनेजमेंट जो डिसीजन लेगा, विराट क्या थे भाई, कप्तान थे कुछ सालों तक, लेकिन मैनेजमेंट जो खिलाड़ियों को ऐसे बाहर करेगा बिना रीजन के तो क्या होगा भाई। आगे बढ़ते, तीसरा बड़ा नाम ट्रेविस हेड। जी हाँ, इस समय दुनिया के सबसे खतरनाक बल्लेबाजों में से एक ट्रेविस हेड एक जमाने में आरसीबी की टीम में खेला करते थे। तीसरा बड़ा नाम है। दो हज़ार सोलह दो हज़ार सत्रह में जब के एल राहुल थे ना आरसीबी में, तब ट्रेविस हेड भी थे। उस समय इनके मैनेजमेंट को लगा कि हाँ भाई भविष्य में ये बड़ा प्लेयर बनेगा, लेकिन दो हज़ार सत्रह के बाद इन्हें निकाल दिया। कीमत गैस करो, पचास लाख रुपए मात्र ट्रेविस हेड हर साल ले रहे थे इस समय। भाई अगर आप उनको आज तक भी कंटिन्यू करते ना पचास लाख रुपए दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, तो साढ़े तीन करोड़ रुपए मात्र लगते हैं आरसीबी के हर साल पचास पचास लाख रुपए देकर। और ट्रेविस हेड कितना चला पिछले सीजन में सबने देखा, कोई बड़ा रीजन नहीं था, सिर्फ ये रीजन था कि ये एक विदेशी बल्लेबाज है और हमारे पास ऑलरेडी एबी डिविलियर्स है तो हमें विदेशी बल्लेबाज की जरूरत नहीं है, इसलिए इन्होंने इनको निकाल दिया। तो ट्रेविस हेड एक बहुत बुरा डिसीजन, बहुत बुरा डिसीजन आरसीबी का रहा। और आज आरसीबी भैया पच्चीस करोड़ भी लगा देगी तो भी ट्रेविस हेड नीलामी में नहीं मिलेगा। और हमें पता है कि आरसीबी की टीम को, क्योंकि प्लेसिस चालीस साल के हो गए हैं, प्लेसिस के स्थान पर एक विदेशी बल्लेबाज की जरूरत है। एक जमाने में क्रिस गेल ने संभाला, एबी डिविलियर्स ने संभाला, अब प्लेसिस संभाल रहे हैं विदेशी बल्लेबाज के रूप में। लेकिन भविष्य में एक बड़ा विदेशी बल्लेबाज अगर हेड होते तो शायद आरसीबी को सोचनी नहीं पड़ती। तीसरा बड़ा नाम है इस लिस्ट में। आगे बढ़ते हैं, चौथा बड़ा नाम बताएंगे और ये भी बहुत बड़ा नाम है, लेकिन उससे पहले Telegram पर अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। सत्तर हजार लोग परिवार का हिस्सा, IPL किसी तरह के फैक्ट न्यूज अपडेट हर रोज आपकी स्क्रीन पर परोसते हैं, तो देर मत कीजिए दोस्तों, Telegram पर भी परिवार का हिस्सा बन जाइए, फ्री में ज्वाइन कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। चलिए दोस्तों, चौथा बड़ा नाम इस लिस्ट में है साउथ अफ्रीका के हेनरी क्लासन। जी हाँ, हेनरी क्लासन आरसीबी की टीम का हिस्सा थे। साल दो हज़ार उन्नीस में पचास लाख रुपए में आरसीबी ने एक साल के लिए क्लासन को खरीदा, कुछ मैचेस खिलाए, कुछ मैचेस नहीं खिलाए और उसके बाद बोल दिया टाटा बाय बाय। आज हेनरी क्लासन कितना बड़ा नाम बन चुका है ये सबको पता है। ये जब प्लेयर छोटा होता है ना तो ये परख बड़ी जल्दी लेता है भैया आरसीबी का मैनेजमेंट, वो परख कर प्लेयर को ले जरूर लेता है, लेकिन फिर ये किसी की सुनता भी नहीं और रिलीज भी बहुत जल्दी कर देता है। और फिर आप बोलते हो कि विराट के कारण आरसीबी हारती है। भाई विराट कोहली का रिकॉर्ड उठाकर देखो, हर साल वो बंदा चला है, हर साल कंसिस्टेंट प्रदर्शन रहा है, विराट लेजेंडरी प्लेयर है। और जब आप मैनेजमेंट इस तरह के डिसीजन लेगा, क्लासन को भी जाने दिया, हेड को भी जाने दिया, चहल और राहुल को भी जाने दिया, ये सारे प्लेयर्स होते हैं आरसीबी में दस खिताब लेकर बैठी होती है आरसीबी, तीन तीन दो से तीन ट्रॉफी तो पक्की थी, लेकिन भैया जाने दिया, क्या कर सकते हैं। क्लासन चौथा बड़ा नाम। पांचवा बड़ा नाम है शिवम दुबे। जी हाँ, शिवम दुबे जो इस समय हार्दिक पांड्या की एक सीधी रिप्लेसमेंट दिख रहे हैं। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम में कैसा प्रदर्शन था पिछले सालों में सबको पता है। एक जमाने में आरसीबी की टीम का हिस्सा थे, पांच करोड़ दिए थे दो हज़ार बीस में आरसीबी वालों ने शिवम दुबे को लिया था। दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस दो साल खिलाया, प्रदर्शन नहीं आया, रिलीज कर दिया।
वही बात है भाई, अब आपने शिवम दुबे जैसे प्लेयर को भी जाने दिया। आज आप जाकर नीलामी में देखना, आपको शिवम दुबे क्या भाई मीडियम पेस ऑलराउंडर हिंदुस्तानी मिलेगा ही नहीं। दो तीन है हिंदुस्तान के पास, एक विजय शंकर, एक शिवम दुबे एक नाम है, हालांकि बल्लेबाजी करते हैं, फिनिशर का ही रोल है शिवम दुबे का, गेंदबाजी भी कर लेते हैं। और तीसरा हार्दिक पांड्या, ढूंढने से नहीं मिलते भाई, आरसीबी के पास थे दो हज़ार बीस में, जाने दिया भाई उनको। और अभी ये होता बंदा पिछले सीजन में तो मिडिल ऑर्डर की इनकी पूरी समस्या सॉल्व कर देता। अगर क्लासन और हेड होते तो इनकी बल्लेबाजी जो कोलैप्स कर रही थी वो कोलैप्स होना बंद हो जाती, चहल होते तो स्पिन की इनकी समस्या सॉल्व हो जाती। लेकिन ये सारे प्लेयर्स को रिलीज कर चुकी है ऑलरेडी आरसीबी में, एक जमाने में खेल चुके हैं। पांचवा नाम है शिवम दुबे। आगे बढ़ते हैं, छठवां नाम साउथ अफ्रीका के रोहित शर्मा, डीकॉक। जी हाँ, डीकॉक भी आरसीबी की टीम का हिस्सा रह चुके हैं। आपको बता दूं साल दो हज़ार अठारह में आरसीबी की टीम के पास क्विंटन डीकॉक थे, दो दशमलव आठ करोड़ रुपए मात्र दे रही थी आरसीबी। दो हज़ार अठारह में मात्र एक साल खिलाया, फिर जाने दिया। उन्नीस में फिर वो मुंबई में आ गए। रिलीज का कोई बड़ा रीजन था नहीं। डीकॉक उन्होंने कहा कि भाई हमारे पास ऑलरेडी एबी डिविलियर्स है, तो हमारे को तो बस एबी डिविलियर्स के जरिए अपना नाम बनाना है। भाई भविष्य देखा ही नहीं कभी आरसीबी के मैनेजमेंट ने। जब एबी डिविलियर्स का संन्यास हुआ तो उनको समझ में आया, मैक्सिको लानन फानन में लेकर आए। फिर भाई वही बात है ना यार, डीकॉक जैसा प्लेयर आप छोड़ देते हो जिसको साउथ अफ्रीका का रोहित शर्मा कहा जाता है, और फिर दो हज़ार अठारह में वो भी, और डीकॉक उस समय कोई बहुत बुरा प्रदर्शन भी नहीं कर रहे थे, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस के बाद तो हर साल डीकॉक चला है, चार साल लगातार डीकॉक चला, लेकिन आरसीबी ने निकाल दिया। आगे बढ़ते हैं, सातवां बड़ा नाम भैया इस लिस्ट में है आवेश खान। आप जरूर बताना कमेंट बॉक्स में कि विराट के कारण, अब बताना भाई विराट के कारण आरसीबी की खराब प्रदर्शन आता है या फिर इनके मैनेजमेंट के कारण आता है, ये आप बताना कमेंट बॉक्स में नीचे लिखकर। और विराट कोहली के लिए लाइक जरूर बनता है, क्योंकि बहुत सारी बातें फैंस आवेश में आकर विराट के खिलाफ आरसीबी की हार का ठीकरा फोड़ देते हैं, लेकिन ये वीडियो आपको बताएगी। नंबर सात पर आवेश खान का नाम आता है। आवेश खान जो इस समय IPL में अगर हम देखें तो बहुत बड़े नाम है, अभी तो दस दस करोड़ में बिक रहे हैं, एक बार दो बार पर्पल कैप की दौड़ में भाग चुके, एक बार ले चुके हैं। दो हज़ार सत्रह में आरसीबी में थे, उस समय दस लाख रुपए दिए थे आरसीबी ने दो हज़ार सत्रह में मात्र, और रिलीज इसलिए कर दिया क्योंकि कोई बड़ा नाम नहीं है, कोई ज़रूरत भी नहीं है, आगे जाकर फ्लॉप हो जाएगा। उसके बाद दो हज़ार अठारह उन्नीस में उतना आवेश नहीं चले, लेकिन बीस इक्कीस के बाद आवेश खान का फिर आवेश में आ गए, और आवेश जब आवेश में आए तो फिर अब हर साल दस दस करोड़ रुपए मिल रहे हैं आवेश खान को। और अब नीलामी में शायद अगर गए भी तो पंद्रह सोलह करोड़ से कम में आवेश खान जाएंगे नहीं, हिंदुस्तानी तेज गेंदबाज है, मिलता नहीं है। तो वही बात है ना भाई कि आरसीबी में एक जमाने में आवेश खान थे मात्र दस लाख में, अगर आप उनको आज तक भी खींच कर लाते ना तो पाँच चार पाँच करोड़ रुपए से ज्यादा आपको देने नहीं पड़ते और आपको आवेश खान जैसा तेज गेंदबाज मिल जाता जो अभी सिराज के साथ खेलकर आपकी तेज गेंदबाजी की प्रॉब्लम सॉल्व कर देता। यूजी चहल भी आपके पास होते, के एल राहुल भी आपके पास होते, हेड भी आपके पास होते, क्लासन भी आपके पास होते, दुबे भी आपके पास होते, ऊपर से डीकॉक भी होते, विराट भी होते।
सोचो भाई टीम कैसी होती है। आगे बढ़ते हैं, आठवां बड़ा नाम भुवनेश्वर कुमार भी आरसीबी का हिस्सा रह चुके हैं। जी हाँ, भुवनेश्वर कुमार को भी आरसीबी रिलीज कर चुकी है एक जमाने में। दो हज़ार नौ दो हज़ार दस में भुवनेश्वर कुमार की सर्विसेज ली थी, मात्र छह लाख रुपए सालाना में भुवनेश्वर कुमार आरसीबी की टीम का हिस्सा बने थे। दो हज़ार दस तक इन्हें छह लाख रुपए सालाना मिल रहे थे, उसके बाद आरसीबी की टीम ने निकाल दिया। रीजन था कोई बड़ा प्लेयर नहीं है भुवनेश्वर कुमार। फिर क्या होता है, दो हज़ार ग्यारह में उस समय पुणे वॉरियर्स इंडिया I, उसमें भुवी जाते हैं। नेक्स्ट ईयर में जब आरसीबी ने निकाला उसके नेक्स्ट ईयर में भुवनेश्वर कुमार का तगड़ा प्रदर्शन आता है। दो हज़ार बारह में भुवनेश्वर कुमार इंडिया के लिए डेब्यू कर जाते हैं। मतलब आपके पास ऐसा खिलाड़ी था। और उसके बाद दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस तक भुवनेश्वर कुमार हिंदुस्तानी तेज गेंदबाजी में एक बहुत बड़ा नाम बनकर निकलते हैं। और अगर वो आरसीबी में होते तो आरसीबी को ये पूरा फायदा मिलता, लेकिन सिर्फ इसलिए निकाल दिया कि कोई बड़ा नाम नहीं है भाई, निकाल दो, ऐसे ही निकाल देते हैं। उस समय कहा जाता है विजय माल्या अपने हिसाब से डाइस फेंक कर डिसीजन लेते थे, तो वही डिसीजन फिर देखा भी। आगे बढ़ते हैं, नौवां बड़ा नाम इस लिस्ट में है मार्कस स्टोइनिस का। दो हज़ार उन्नीस में मार्कस स्टोइनिस की सर्विसेज मात्र एक साल के लिए आरसीबी की टीम ने ली थी। छह दशमलव दो करोड़ रुपए मार्कस स्टोइनिस को आरसीबी ने दिए थे। इन्हें निकालने का भी कोई बड़ा कारण था नहीं। मार्कस स्टोइनिस अभी की डेट में हमें पता है कि कितना संतुलन दे देते हैं किसी भी टीम को, और अभी इन्होंने जो कैमरन ग्रीन लिए है ना आरसीबी ने सत्रह करोड़ रुपए में, अगर उसकी जगह मार्कस स्टोइनिस होता ना तो जमीन आसमान का अंतर वो पैदा कर सकता था। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम ऑलराउंडर्स में से एक आज मार्कस स्टोइनिस का नाम आता है, कैमरन ग्रीन का नहीं। तो भाई कैमरन ग्रीन तो अभी स्टार्ट हुए हैं, मार्कस स्टोइनिस दो हज़ार उन्नीस में आ चुके थे आरसीबी के पास, निकाल दिए गए। आगे बढ़ते हैं, दसवां बड़ा नाम है ऑस्ट्रेलिया के एडम ज़ैम्पा का। दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस में मात्र डेढ़ करोड़ रुपए में एडम ज़ैम्पा थे आरसीबी में। आज की डेट में आरसीबी की सबसे बड़ी समस्याओं में से एक इनकी स्पिन गेंदबाजी है। इनके पास सबसे बड़ा स्पिनर करण शर्मा है आज की डेट में, नीलामी से पहले, मेगा ऑक्शन से पहले। लेकिन अगर एडम ज़ैम्पा होते तो पिछले सीजन में कम से कम वो एक स्पिनर का ऑप्शन तो देते आपको। हालांकि थे तो इनके पास हसरंगा भी, उनको भी इन्होंने निकाला है, लेकिन दसवां बड़ा नाम हमने ज़ैम्पा का रखा। तो ये दस बड़े नाम थे ऐतिहासिक रूप से जो एक ज़माने में कभी ना कभी आरसीबी की टीम में खेले दिखे, लेकिन रिलीज कर दिए गए विदाउट एनी बिग रीजन। आज ये दसों के दसों खिलाड़ी बहुत बड़ा नाम है और आरसीबी सचमुच इनको देखकर मलाल जरूर कर रही होगी। और फिर बोलूंगा, विराट का रीजन नहीं है आरसीबी की हार का। आरसीबी का जो खराब प्रदर्शन है उसका मैं फिर बोल रहा हूँ रीजन उनका मैनेजमेंट है। अगर आप टीम ही बनाकर भाई कप्तान को नहीं दोगे, टीम बनाना तो मैनेजमेंट का काम है ना, अगर आप टीम बनाकर ही नहीं दोगे भाई कैप्टन को और कैप्टन से उम्मीद करोगे कि जिता दो, तो ऐसा होता नहीं है भाई। इतने बड़े बड़े नाम थे भाई आपके पास। तो बताओ आप भी इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखो। इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दो अगर आरसीबी के फैन हो तो, अगर IPL के फैन हो तो लाइक और शेयर जरूर करना। Telegram पर ज्वाइन करो, नीचे लिंक है। उस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन भी नीचे हिट करके बेल आइकन दबाओ।